नमस्कार नमस्कार दोस्तों। एक दिन एक किताब की दुकान में घूमते समय मुझे एक खूबसूरत किताब मिली। इस शानदार बाघ के सिर और उसके मुँह में इस बच्चे ने मेरा ध्यान खींचा। मैंने कहानी पढ़ी, बहुत सुंदर है और मैं इसे आपको बताना चाहता हूँ। कहानी एक दूर देश में घटित होती है, हिमालय की दूसरी ओर पे। मैं इसे आपको Hindi में बताऊँगा। तुम्हारा भाषा अच्छी तरह से नहीं बोल पाता हूँ, मगर मुझे आशा है कि तुम मुझे समझ पाओगे। चित्र में जिस बालक को तुम देख रहे हो उसका नाम वासु है। वो एक युवा राजकुमार है। उसका समझ जाएगा कि कुदरत और जानवरों के पास इंसानों को सिखाने के लिए बहुत कुछ है। गहरे जंगल के बीच में बाघिन रोती है। उसके छोटे बच्चे मर चुके हैं। शिकारियों ने आकर उन्हें मार डाला। वो उन्हें बचा नहीं सकी। उस दिन से वो आती जाती रहती है। उसे दर्द और दुख की गहरी अनुभूति होती है। वो गांवों के पास घूमती रहती है। एक शाम वो हमला कर देती है। वो घरों को नाश कर देती है। वो मनुष्यों और पशुओं को खा जाती है। उनका गुस्सा शांत नहीं होता है, बिल्कुल नहीं।
अगले दिन वो दूसरे गाँव पर हमला करती और फिर एक और और फिर एक और। जब रात होती है तो हम हर जगह केवल आँसू और आतंक की चीखें ही सुनते हैं। राजा ने तुरंत अपनी सेना तैयार किया। वो लाओ लाओ नामक की एक बुढ़िया से सलाह माँगता है। लाओ लाओ भविष्य का अनुमान लगाना जानती है। दरअसल तस्वीर को देखो, वो छोटी बाँस की लाठियाँ और पत्थर फर्श पर फेंकती है, फिर वो उन्हें ध्यान से देखती है, ऐसे ही भविष्य को जानती है।
ओ राजा, अपनी सेना ज़रूर मत भेजिए। बाघिन और भी अधिक खतरनाक हो जाएगी। केवल एक ही चीज़ उसके गुस्से को शांत कर सकती है। तुम्हें उससे अपना पुत्र वासु अर्पित करना होगा।
मेरे ही बच्चे को त्याग करना, राजा चिल्लाता है।
ओ राजा, मैं आपसे वादा करता हूँ, उससे कोई नुकसान नहीं होगा।
राजा और रानी बड़े दुख में है। अपनी ओर से वासु न तो दुखी लगता है और न ही डरा हुआ। जब वो अपना गर्म स्नान समाप्त कर लेता है तो उसका बैग तैयार हो जाता है।
रानी उसकी रक्षा के लिए उसे एक जेड पत्थर पदक देती है। जेड पत्थर बहुत शक्तिशाली होती है। तुम जहाँ भी रहो, मैं तुम्हारे साथ रहूँगा, मेरे बच्चे। सुबह सुबह राजा वासु को लेकर बड़े जंगल में चला जाता है। अब तुम्हें अपना दम पर आगे बढ़ना होगा। इस पुल के अंत में बागिन का क्षेत्र है। मेरे बेटे, तुम एक सच्चे बहादुर राजकुमार हो। मुझे तुम पर गर्व है। डरो मत, तुम्हें कोई नुकसान नहीं होगा। मैं नहीं डरता, वासु ने उत्तर दिया। वो पुल पार कर जंगल में प्रवेश करता है। पेड़ विशाल होते हैं। हम सभी प्रकार के पशुओं और जानवरों की आवाज़ें सुनते हैं। जंगल के अंदर अंधेरा है। वासु बहुत देर तक चलता है, फिर थक कर एक पेड़ के नीचे सो जाता है। बाघिन ने वासु की गंध सूंघ ली, इंसानों की गंध। जल्दी ही उसे उसका पता मिल गया। जब खुद को बच्चे पर फेंक रही थी, उसी प्रकार पर एक परिचित भावना मन में वापस आता है और वो वासु को अपने मुँह में ले लेती है। उसी प्रकार उसने अपने बच्चों को भी लिया और अचानक उसका सारा गुस्सा निकल जाता है।
बाघिन बहुत ही नजाकत से बच्चों को रखती है और उसे गर्म करने के लिए उसके बगल में लेट गई। वो सोचती है, ये छोटा बच्चा मासूम है। वो नहीं था जिसने मेरे बच्चों को मारा। उसे अपनी सुरक्षा के लिए एक माँ की ज़रूरत है। जब वो उठता है तो वासु बाघिन से पूछा है कि क्या तुम्हें भूख लगी है? यदि आप चाहे तो हम शेयर कर सकते हैं। मेरे बैग में खाने के लिए कुछ है। बाघिन मुस्कुराती है। वासु फिर उसने पूछा, क्या आप ड्रम के साथ नाच सकते हैं? बाघिन खिलखिलाकर मुस्कुराती हुई और कोई जवाब नहीं देती। वो वासु को पहाड़ के माध्यम से एक गुफा के प्रवेश द्वार तक ले जाती है। ये गुफा एक मार्ग है। एक मार्ग जो मेरे क्षेत्र के मध्य तक जाता है। एक ऐसी जगह जिसके बारे में इंसान नहीं जानते। एक जगह जहाँ तुमको खाने के लिए शिकार करना पड़ता है। एक ऐसी जगह जहाँ ज़िंदगी अलग है। इस संसार को वासु नहीं जानता था। उसने अपनी आँखें पूरी तरह से खोल दी। वो एकदम हैरान रह गया। समय गुजर जाता है। एक दिन जबकि के समय वासु को बाघिन के फर में एक तीर का सिरा मिला।
वो उसे हटाने की कोशिश करता है, लेकिन दर्द बहुत होता है। बाघिन उछलती है और दहाड़ती है। अपनी चोट की याद से उसका क्रोध जाग उठा। वो अपने बड़े बड़े दांत दिखाती है। ऐसा लग रहा है जैसे वो वासु को खा जाएगी। लेकिन उसी समय पर उसे बच्चे की भयभीत आँखें दिखाई देती हैं। वो उसे अपने बच्चों की आँखों की याद दिलाता है। माँ की मिठास लौट आती है और वह मासूम बच्चे को आश्वस्त करने के लिए बहुत धीरे से उसे अपने मुँह में लेती है। बाघिन फिर कभी गांवों पर हमला नहीं करती। वो दिन रात वासु की रक्षा करती है। वो उसे सब कुछ दिखाती है जो एक छोटे बाघ को जानना चाहिए। गर्मियाँ और सर्दियाँ बीत जाती है। वासु बड़ा हो जाता है। जल्द ही जंगल में उसके लिए कोई रहस्य नहीं रह गया। लेकिन महल में राजा और रानी दुख से बीमार हैं। उन्हें इस बात की चिंता है कि उनका बेटा अब भी ज़िंदा है या नहीं। उन्होंने उसे कई सालों से नहीं देखा है। लाओ लाओ बुढ़िया उन्हें शांत करने की कोशिश करती है।
ओ मेरे राजा, ओ मेरी रानी, कृपया मेरी बात सुने। मैंने सपने में वासु को देखा। वह एक सुंदर लड़का है। वो ज़िंदा और बहुत अच्छे स्वास्थ्य में है।
मगर राजा अब नहीं सुनता। वो धैर्य खो रहा है। वो अपनी सेना भेजता है। सैनिक जंगल में चारों तरफ़ से घूमते हैं। वे धनुष, तीर और भाले से सुसज्जित है। वे आग जलाते हैं। सभी जानवर भाग जाते हैं और अपनी जान बचाने की कोशिश करते हैं। हम हर जगह चीख पुकार सुनते हैं। वासु और बाघिन फंस गए हैं। वासु बाघिन की रक्षा के लिए खुद को सैनिक के सामने खड़े हैं। पीछे जाओ, मत हटो, वो चिल्लाता है। सैनिक आश्चर्य से एक दूसरे की ओर देखते हैं। बाघ वाला, वो लड़का कौन है? वो इस भयानक बाघ द्वारा निगल लिया जाएगा। जल्दी जल्दी इस जानवर को मार डाले। अचानक हमें एक महिला की आवाज़ सुनाई देती है। मुझे पास करने दो, मुझे पास करने दो। वो रानी है। सैनिक रुकते हैं। रानी सैनिकों की श्रेणी को पार कर जाती है। रोते हुए वो अपने बेटे की ओर दौड़ती है। वासु तुरंत अपनी माँ का चेहरा पहचान लेता है। बाघिन, वासु ने कहा, वो मेरी दूसरी माँ है, मेरी दो माँ है, वो जंगल की और वो महल की। अब मुझे महल लौटना होगा। अब मुझे वह सीखना चाहिए जो राजकुमार जानते हैं। लेकिन मैं बार बार वापस आऊँगा, क्योंकि मैं ये नहीं घूमता चाहता कि बाघ क्या जानते हैं।
ये एक ही समय में खुशी की अनुभूति और दुख की अनुभूति है। ये होता है जैसे एक खूबसूरत कहानी समाप्त हो जाती है। हमें खुशी महसूस होती है और उदासी भी। बाघिन धीरे धीरे चली जाती है और जंगल में वापस चली जाती है। हर साल वासु बाघिन को देखने वापस जाता था। हर बार बाघिन इसी गुफा के द्वार पर उसका इंतज़ार कर रहा था। और फिर एक दिन वासु एक बहुत छोटे बच्चे के साथ आया। वो मेरा बेटा, वो कहता है, उसे अपने पास रखो। उसे वह सब कुछ सीखना चाहिए जो एक बाघ को जानना चाहिए। तभी वो राजकुमार बन सकेगा। दोस्तों, कैसी लगी कहानी?